Number twelve, if I were you, अगर मैं तुम होता तो, ठीक है। The scene is a small cottage interior. जो सीन है, जो सीन स्टार्ट हुआ है एक छोटे से कॉटेज में शूटिंग हो रही है जैसे मान लो, ठीक है। Gerard a young man, Gerard जो है एक यंग मैन है, is packing his travelling bag, वो अपना बैग पैक कर रहा है। He is of medium height, वो मीडियम हाइट का है, उसने ग्लासेस डाले हुए हैं। He is wearing a day time coat, उसने कोट डाला हुआ है, लॉन्ग कोट होता है जैसे, ठीक है, नी तक का कोट ऐसे डाला हुआ है। ही रिंग अप समबडी, वो किसी को फोन कर रहा है। And he hope to leave the house in ten minute, वो दस मिनट में अपना घर मतलब लीव कर देगा, बैग पैक कर रहा है, वो जाने वाला है जैसे। ये सीन चल रहा है शूटिंग में, ठीक है। A man with a revolver in hand enter the room, cottage society secretly, sorry. तो जो एक मैन आया जिसके हाथ में रिवॉल्वर थी, उसी कॉटेज में जहाँ पे जेरार्ड था, जहाँ पे वो पैकिंग कर रहा था अपना ट्रैवलिंग बैग, वहीं पे एकदम से एंटर करता है। He dressed in an overcoat and a hat. उसने क्या डाला हुआ है, जेरार्ड ने क्या डाला हुआ था, ग्लासेस डाले हुए थे और डे टाइम कोट डाला हुआ था। अब जो ये इंट्रूडर है, जो ये अनजान आदमी एकदम से सीक्रेटली उसके रूम में आ गया है रिवॉल्वर को हाथ में लेके, उसने एक ओवरकोट डाला हुआ है, ओवरकोट पैरों तक का, जो नीचे तक का लंबा कोट होता है, और एक हैट डाली हुई है। He hit against the table, वो टेबल को हिट करता है, ठीक है, एट the sound, और ऐसे जैसे ही वो टेबल को हिट करता है, मारता है, तो उससे साउंड होती है। जेरार्ड देखता है कि ये आवाज कहाँ से आई। ही कीप कूल, लेकिन वो ठंडे दिमाग का होता है, वो आराम से, वो घबराता नहीं है उसको देखे कि तुम कौन हो, रिवॉल्वर ले रहा था, वो डरा नहीं उससे, वो कूल रहा। He shows no sign of fear, he greet the stranger. उसने कोई फियर का कोई साइन नहीं दिखाया, डर का कोई सिग्नल नहीं दिया, उसने आराम से स्ट्रेंजर से बात की। द इंट्रूडर आस्क, इंट्रूडर अब तुम्हें पता है कौन होता है, इंट्रूडर होता है अनजान आदमी, ठीक है। इंट्रूडर जेरार्ड से पूछता है टू रेज हिज हैंड, अपने हाथों को ऊपर कर लो, मतलब हैंड्स अप, ठीक है। He allows Gerard to sit down on the chair, वो कहता है चुपचाप से चेयर पे बैठ जाओ। He sit himself on the divan, और खुद वो दीवान पे बैठ गया। He want to know about the Gerard, अब वो जेरार्ड के बारे में जानना चाहता है कि जेरार्ड कौन है, क्या काम है उसका। He want to know about but he has no interest in Gerard's life story. वो कहते हैं मेरे को तुम्हारी जिंदगी की स्टोरी में कोई इंटरेस्ट नहीं है कि तुम कहाँ पे थे, क्या करते हो, क्या नहीं, जस्ट मुझे मेरे क्वेश्चंस का आंसर चाहिए, जो क्वेश्चन मैं तुमसे पूछूंगा तुमने उसका आंसर देना है। He ask Gerard to tell his full name, सबसे पहले तो मुझे अपना पूरा नाम बताओ। If he lives there alone, क्या वो यहाँ अकेला ही रहता है। If he runs a car, क्या वो कार चलाता है। और कितने लोग जो हैं अक्सर उसको मिलने आते हैं।
ठीक है ना, क्योंकि उसको पता होगा कि कौन कौन मिलने आता है तो उसके सामने उनको नहीं आना है, क्योंकि वो तो पहचान लेंगे उसको कि ये जेरार्ड है या कोई और है। तो ये पूछा उसने, तो जेरार्ड ने बताया दैट हिज रेगुलर विजिटर, कि जो रेगुलर विजिटर हैं जो रोज आते हैं उसको मिलने, वो है एक बेकर जो ब्रेड लेके आता है सुबह, एक वेजिटेबल सेलर आता है, एक मिल्क मैन आता है, ठीक है। He avoid seeing trades people, वो कहता है मेरे को ज़्यादा लोग मिलना ज़्यादा लोगों से पसंद नहीं है। इनके बीच में बात हो रही थी अभी, तो इंट्रूडर बताता है that tell me something about himself, कुछ अपने बारे में बताओ। फिर वो कहता है चलो मैं अपने बारे में बताता हूँ। He is a jewels thief, jewel मतलब उसने ज्वेलरी चुराई है, थीफ है वो। He once killed a policeman, मैंने एक पुलिसमैन को भी मारा है। So they are after me, इसलिए वो मेरा पीछा कर रहे हैं। His intention is to kill Gerard, उसकी इंटेंशन क्या है कि मैं जेरार्ड को मार दूंगा। He cannot help doing it, he want to live as a Gerard in that cottage. वो कहता है मैं एज अ जेरार्ड इस कॉटेज में रहना शुरू कर दूंगा जेरार्ड को मार के, ठीक है, ताकि पुलिस उसको कभी ढूंढ ही नहीं पाएगी क्योंकि मैं तो जेरार्ड बन जाऊंगा। He say that another murder will do them no harm. वो कहता है मैंने जब एक पुलिस वाले को मार दिया तो एक तेरे को भी मार दूंगा, तो मेरे को क्या हार्म है, तेरे को मारने से मैं तेरी आइडेंटिटी लेके यहाँ रहने लग जाऊंगा। He will not hang twice, मेरे को फांसी मिलनी तो एक ही बार है, चाहे मैं एक खून करूं दो खून करूं, तो मैं तेरे को भी मार देता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या कहता है वो, Gerard ask what the intruder will gain by killing him. वो कहता है तुम्हें मिलेगा क्या अगर तुम मुझे मार दोगे। तो इंट्रूडर कहता है कि मुझे फ्रीडम मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि मैं जेरार्ड बन के प्लेसेस टू प्लेसेस घूम सकूंगा, जैसे जेरार्ड करता है मैं वो सारे काम कर सकूंगा। अभी तो मुझे छिप छिप के रहना पड़ता है पुलिस से, फिर तो मैं जेरार्ड बन जाऊंगा ना। He tell the killer not to kill him in a hurry. कहते तुम जल्दबाजी में मुझे मार मत दो। अब जेरार्ड को तो था कि मेरा मर्डर कर देगा ये, जेरार्ड ने अपना दिमाग लगाया क्योंकि वो डरा नहीं ना, उसने कूल माइंडेड रह के सोचा। तो उसने कहा he also wanted by the police in a murder case. Police तो मुझे भी मर्डर केस में ढूंढ रही है क्योंकि मैंने भी किसी का मर्डर किया था। उसने जानबूझ के ये बात बोल दी उसको, ताकि उसको लगे कि अगर मैं जेरार्ड भी बनूंगा तो पुलिस तो इसको भी ढूंढ रही है, तो इसको मारने का तो कोई फायदा नहीं है। इस तरह से उसने अपनी जान बचाने का तरीका समझा, ठीक है। Intruder gives more information about himself than Gerard. अब जो इंट्रूडर था उसने उसको अपने बारे में और इंफॉर्मेशन देनी शुरू कर दी जेरार्ड को। वो बताने लगा if show that he is a boastful and foolish, जिससे पता चल रहा था कि इंट्रूडर जो था वैसे तो वो जेरार्ड को मारने वाला और अपने बारे की अपनी सारी बातें जेरार्ड को बता रहा है, तो वो कह, उससे उसको ये पता चल गया कि ये जो है फुलिश है, ये जो है पागल है, फुलिश मतलब कि इसको कोई समझ नहीं है, ना समझ है, अपनी सारी अपनी बातें अपनी सारी पोल तो वो खोल रहा है, ठीक है। तो वो क्या कहता है, he say that he is wrapped in a mystery because of the fear of the police. वो कहता है कि मैं पुलिस के डर से जो है इस तरह से मिस्टीरियस रह के रहता हूँ, कभी वो नकली मूछें लगा लेता है, कभी अपना फेस बदल लेता है, कभी कुछ कर लेता है, क्योंकि मेरे को मिस्ट्रियर रहना पड़ता है ताकि मुझे पुलिस ना पकड़ ले। ठीक है? His bag contain false moustaches other makeup material वो कहते हैं, मेरे बैग में झूठी मूछे हैं, नकली मूछे हैं, ठीक है मेकअप मटेरियल है, ताकि मैं भेस बदल के रह सकूँ पुलिस से बच के। He ask intruder to follow him to the Gerard and escape before the police arrive वो कहता है कि तुम मुझे फॉलो करो। जेराड जेराड कहता है कि पुलिस आने वाली है, यहाँ पे मुझे ढूंढती ढूंढती तुम मुझे फॉलो करो, मेरे पीछे पीछे आओ अदरवाइज़ पुलिस तुम्हें भी पकड़ लेगी, मुझे तो पकड़ेगी ही। ठीक है, उसने जानबूझ के बोला। तो अब वो फुलिश होता है इंट्रूडर ठीक है, तभी एकदम से टेलीफोन की बेल बजती है। तो जेराड कहता है, देखा, ये एक वार्निंग सिग्नल है, मेरे फ्रेंड ने मुझे कॉल किया है, क्यों, जिसको मैंने कुछ दूरी पर खड़ा किया हुआ है कोटे से, कि जैसे पुलिस को आता हुआ देखना, मुझे कॉल कर देना। तो ये मेरे फ्रेंड की कॉल है, it means police आने वाली है। अब ये तो कॉल तो उसकी आ रही थी क्योंकि उसने कहीं जाना था। तो उसने जानबूझ के ऐसे बोला तो इंट्रूडर जो था वो घबरा गया। तो उसने बोला इंट्रूडर को कि आओ इधर डोर ओपन किया उसने रोड साइड को कि इस साइड से निकल जाओ और यहाँ से भाग जाओ तुम, ठीक है? तो जैसे ही as a intruder leans forward to see out जैसे ही इंट्रूडर इस तरह से बालकनी से जाके देखने लगा कि पुलिस तो नहीं आ रही है, एकदम से जेराड ने क्या किया, उसको पुश किया कपबोर्ड में और उसको जो है डोर बंद करके अंदर ही लॉक कर दिया। He pick up the man's revolver उसने उसकी रिवॉल्वर को पिकअप किया और उसकी तरफ़ पॉइंट कर दिया, ठीक है, और उसको बोल दिया मतलब उसको अंदर बंद कर दिया उसने जेराड ने। While the man beat on the cupboard जैसे ही वो कपबोर्ड पे मार रहा था Gerard ring up the actor waiting for him Gerard ने उनको फ़ोन किया, जो, क्योंकि उसने तो जाना था, वो दस मिनट में निकलने वाला था, उनको फ़ोन किया और he tell them the story उसने सारी स्टोरी बताई, सब कुछ बताया और फिर उसने कहा कि ये जो है this he is that he is sorry for failing to deliver the dress for rehearsal वो कहता है कि सॉरी अगर मैं लेट हो गया रिहर्सल के लिए, लेकिन ये काम था मतलब ये प्रॉब्लम हो गई थी। The reason is that he has a bit of trouble कि मेरे को थोड़ी ट्रबल हो गई थी। इंसिडेंस बताया उसने that he will put the in his next play फिर वो कहते हैं, जो ये इंसिडेंट तुम्हारे साथ हुआ है, जो भी ये सारी घटना घटी है, ये सेम घटना हम अगले प्ले में स्टोरी के रूप में रखेंगे। ठीक है? इन the mean time और उसी टाइम में he need the sergeant to come up to his cottage and arrest the man और उसी टाइम पे क्या होता है सर्जेंट आते हैं, पुलिस कोप लगा लो, ठीक है, वो आए और उन्होंने जो इंट्रूडर को उसने कबर्ड में बंद किया था, वहाँ से आके उसको अरेस्ट करके ले गए। क्यों? क्योंकि वो कौन था? वो तो खूनी था ना तो उसने पुलिस को कॉल की और उसको पकड़वा भी दिया। तो इस तरह से जेरार्ड जो था, वो चलाकी से, ठंडे दिमाग से सोच के उसने चलाक इंट्रूजर को मतलब इंट्रूडर चलाक भी था, वो फुलिश भी था। फुलिश था ना वो मतलब मूर्खतापूर्ण बातें कर रहा था मूर्ख वाली तो इसलिए उसने उसको फंसा दिया और उसको जेल में भिजवा दिया। तो इस चैप्टर से रिलेटेड आपको क्वेश्चन आ सकते हैं जेरार्ड के बारे में कि जेरार्ड का जो था करेक्टर कैसा था, इंट्रूडर का कैसा था, ठीक है, जेरार्ड के बारे में या जेरार्ड ने किस तरह से एक चाल चली उसको फंसाने की। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं आपको और इसमें से ऐसे टाइप क्वेश्चन भी आता है आपको एग्जाम में, तो इसको ध्यान से पढ़ना। और इसके पैसेजेस भी पेपर में आते हैं, जैसे यहाँ पे आए आए है बार बार पैसेजेस में होगा, आए कौन है, कौन कह रहा है ये सारी बातें, इंट्रूडर और जेरार्ड के बीच में हो रही है, कोई थर्ड पर्सन तो आया ही नहीं था वहां पे। तो तुमने ये ध्यान से पढ़ने हैं, इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं, इन लेसन्स को बड़े ध्यान से पढ़ना, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन दिखा हुआ है, compare the contrast the character of Gerard and Vincent Charles. Vincent Charles कौन है? वो इंट्रूडर, इंट्रूडर जो अनजान आदमी था उसका नाम क्या था? विंसेंट चार्ल्स, ठीक है। तो इन दोनों के करेक्टर को कंपेयर करो, तो आपको ये क्वेश्चन दिया हुआ है, बड़े ध्यान से पढ़ना, ठीक है। इंट्रूडर होता है जो घुसपैठिया जिसको बोलते हैं, मतलब चोरी चुपके, मतलब कोई भी अनजान आदमी एकदम से आके हमला करने के लिए आ जाता है कुछ भी, ठीक है। तो बहुत ईजी है, पढ़ लेना इसको, फिर हम थर्टीन लेसन पढ़ेंगे, ठीक है।